डियर students, कैसे हैं आप लोग और कैसे चल रही है आपकी स्टडी? बेटा मुझे पता है आप इस टाइम किस सिचुएशन से गुजर रहे होंगे। आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि पहले से अपना सिलेबस नहीं प्रिपेयर किए थे, अभी जस्ट प्रिपेयर किए हो और आप 300, 400, 250 के अप्रॉक्स स्ट्रगल कर रहे हो। कई बच्चे ऐसे हैं जो कि कंटिन्यूअस 280, 300, 400, 500 के आसपास स्ट्रगल कर रहे हैं, उनका मार्क्स इंक्रीज ही नहीं हो रहा है। और ये जो ताने मिलते हैं ना यार आसपास के लोगों से, इवन अपने घर वाले से भी, वो अपना भी कॉन्फिडेंस लेवल डाउन कर देता है और कहीं ना कहीं अपने मन में बैठ जाता है कि यार अब नहीं हो सकता है, अब बस 40 दिन बचा हुआ है, क्या ही कर लेंगे अपन, पूरे साल साल भर पढ़ाई करके तो 200 250 नंबर 300 नंबर आ रहे हैं, तो अब बचे हुए 40 दिन में क्या ही कर लेंगे। लेकिन अभी भी आप 650 के अप्रॉक्स एक डिसेंट मार्क्स सिक्योर कर सकते हो, आप अपने ड्रीम कॉलेज गवर्नमेंट कॉलेज में जा सकते हो। देखो मैं कोई झूठी दिलासा नहीं दूंगा आपको, मैं कोई फॉल्स होप नहीं दूंगा कि आप 680 प्लस मार्क्स ले आओ, आप aiims दिल्ली में चले जाओगे, मैं ये आशा आपको नहीं दूंगा। लेकिन मैंने देखा है बच्चे को, जब मैं एलन में टीच कर रहा था या आकाश में टीच कर रहा था या फिर अनअकैडमी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में टीच कर रहा था, तो मैंने देखा है कैसे बच्चे 200-250 मार्क्स से 550 650 मार्क्स को रीच कर जाते हैं। और एक बात बोलूं, आप यकीन मानो पूरे साल जो आप पढ़ाई करते हो ना वो उतना ज्यादा मैटर नहीं करता है, ये लास्ट 40 डेज में आप कितना एफर्ट डालोगे ना, ये सबसे ज्यादा मैटर करने वाला है। क्योंकि यार यही वो वक्त है जो कि आपको डायरेक्ट याद रहने वाला है। प्रीवियस एक साल में आप क्या पढ़ लिए वो किसी को याद नहीं रहता, लेकिन इस वक्त आप कितना पढ़ाई कर रहे हो वो याद रहने वाला है आपको। तो इस वीडियो में मैं आपको समझाने वाला हूं कि क्या strategy होना चाहिए, आप कैसे अभी से 40 दिन को यूटिलाइज करो सो that आप 650 डेज के आसपास पहुंच जाओगे। देखो फिर से मैं बोलता हूं, प्लीज गिव अप मत करना। आप लोग मेरे छोटे भाई बहन की तरह हो, आप में से बहुत सारे बच्चे हैं जो कि मुझे अपने बड़े भाई की तरह मानते हैं, बहुत सारे बच्चे मुझे सर बोलते हैं। तो एज ए बड़े भाई के हैसियत से मैं समझा रहा हूं और समझ जाओ, प्लीज प्लीज यार गिव अप मत करना। और जो मेथड आपको बता रहा हूं ना, आप 2 से 3 दिन फॉलो करके देखो, आप ज्यादा टाइम नहीं, सिर्फ 2 से 3 दिन फॉलो करके आप देखो, आपको ह्यूज चेंजेस दिखाई देगा। अब तक आप सही पैटर्न फॉलो नहीं कर रहे थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि जो बच्चे 200-250 मार्क्स से लेके 650, 550, 580 मार्क्स रीच करते हैं, उनके अंदर क्या सिमिलरिटी थी। देखो एक बात तो पक्का है कि यार बिना मेहनत के ना किसी का मार्क्स नहीं आता है। जब तक आप मेहनत नहीं करोगे और लास्ट के 40 डेज बचे हुए, तो अब अगर आप जी जान से मेहनत नहीं करोगे तो कब बचोगे। थोड़ा सा सेक्रीफाई कर लो, एक ईयर जो ड्रॉप लेना पड़ेगा ना उससे आप बच जाओगे। क्योंकि यार एक ईयर का जो ड्रॉप होता है ना बहुत दर्दनाक होता है मेरे भाई। किसी ड्रॉपर से आप पूछ के देखना कि कितना मेंटल प्रेशर होता है उनके ऊपर, कितने लोगों की ताना सुनना पड़ता है उनको। तो ड्रॉप ईयर से बचो, जो strategy आपको समझा रहा हूं वो करो। सबसे पहले बात करते हैं कि आपका स्टडी आवर कितने आवर्स का होना चाहिए यहाँ पे, और अगर आपको परफेक्ट एक टाइम टेबल चाहिए कि कैसे आप 12 टू 14 आवर्स को रीच कर सकते हो, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। मैं कल ही आपके लिए वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको ये समझाऊंगा कि आप इजीली 12 टू 14 आवर्स को रीच कर सकते हो। उसके लिए बहुत ज्यादा प्रेशर लेने की जरूरत नहीं है, बहुत ज्यादा अपने आप को मेंटली स्ट्रेस मत डालो, बहुत ज्यादा प्रेशराइज मत हो जाओ। तो 12 टू 14 आवर्स का टाइम टेबल मैं आपको कल बताऊंगा, कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। अब बात आती है कि ये टाइम को आपको यूटिलाइज कैसे करना है। 14 आवर्स तो बोल दिए, लेकिन इस 14 आवर्स को आपको अच्छे से यूटिलाइज करना है। तो देखो, इसको सबसे पहले आपको 4 पार्ट में डिवाइड करना है, 4 4 4 एंड 2। 4 आवर आपको physics के लिए देना है, 4 आवर chemistry के लिए। biology में आपका 360 मार्क्स होता है, फिर भी आपको 4 आवर्स ही देना है। यहाँ पे 4 आवर्स आपको बायो के लिए देना है एंड 2 आवर्स आपको पेंडिंग रखना है। ये मैं लास्ट में बताऊंगा कि इस 2 आवर्स को बेस्ट वे में आप कैसे यूटिलाइज कर सकते हो। अब इस 4 आवर जो आप physics को दे रहे हो, इसमें आपको क्या करना है, तो देखो स्टार्टिंग 1 आवर आपको फार्मूला प्लस थ्योरी करना है, क्योंकि देखो भैया साफ साफ बात है, अभी उतना टाइम बचा नहीं है कि आप एक एक चीजें करने के लिए जाओगे, एक एक डेरिवेशन वहां पे physics में करोगे, नहीं बचा हुआ। सिंपल एग्जांपल मैं बताता हूं, जैसे करंट इलेक्ट्रिसिटी का, अगर आप करंट की बात करो तो करंट का फार्मूला क्या हो जाता है, simple Q divided by T हो जाता है यहाँ पे, या अगर इंस्टेंटेनियस रहेगा तो ये क्या हो जाएगा, D Q by D T. आपको सिंपली ये समझ लेना है कि ये होता क्या है, क्यू क्या होता है, टी क्या होता है, D Q by D T क्या होता है, बस आपको ये समझना है और प्रोसीड करना है। थ्योरी मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि थोड़ा सा आपको थ्योरेटिकल पार्ट से क्वेश्चंस मिलते हैं, तो वो आपको करना है। Essential reason questions, true false questions, ये सब आपसे तभी सॉल्व होंगे जब आप थोड़े से थ्योरी करोगे। तो एक घंटे आपको पक्का से फार्मूला प्लस थ्योरी, फार्मूले आप रटो बैठ के, ओवरऑल फार्मूला को रटना ही होता है, प्लस दो घंटे, अगले दो घंटे आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है। इस दो घंटे में 50 से 60 क्वेश्चंस आप इजिली प्रैक्टिस कर पाओगे। 50 टू 60 क्वेश्चंस प्रैक्टिस कीजिए, जिसके लिए आप एक घंटा फार्मूला प्लस थ्योरी किए थे, और एक पेन पेपर पे लिख के चिपका लो अपने दीवार पे कहीं पे भी ये टाइम टेबल। अब लास्ट में एक आवर क्या करना है, जब आप ये 50 टू 60 क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपसे हो सकता है 10 या 20 क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं होगा। तो लास्ट के 1 आवर में आपको एनालाइज करना है कि कौन से 10-20 क्वेश्चन आपसे नहीं हुए। इवन दो आपने थ्योरी लर्न किया था, इवन दो आपने फार्मूला बाय हार्ट किया था, फिर भी ऐसे कौन से क्वेश्चंस हैं जो आपसे नहीं हो रहे। तो आपको क्या करना है, एनालाइज करना है और उस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब आते हैं chemistry पे। अगर आप chemistry की बात करो तो फिजिकल ऑर्गेनिक के लिए आपको डिफरेंट strategy फॉलो करना है, इनऑर्गेनिक के लिए आपको डिफरेंट strategy फॉलो करना है। अगर आप ऑर्गेनिक एंड फिजिकल स्टार्ट करते हो तो 1 आवर फिर से physics की तरह फार्मूला प्लस थ्योरी पे दीजिए, क्योंकि यहाँ पे भी physics की तरह ही क्वेश्चंस आपको ज्यादा मिलेंगे। 2 आवर क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए एंड लास्ट में 1 आवर एनालाइज कीजिए कि कौन सा क्वेश्चन आपसे नहीं हुआ। इनऑर्गेनिक पे जब आप जाते हो तो इनऑर्गेनिक मैं सजेस्ट करूंगा कि 2 घंटे से ज्यादा आप कभी भी एक साथ मत पढ़ना। इनऑर्गेनिक बहुत ज्यादा मेमोराइज करना होता है, अगर आप 3-4 घंटे कंटिन्यूअस पढ़ने के लिए चले जाओगे तो उतना यूटिलाइज नहीं कर पाओगे आप टाइम को जितना कि आप इस कॉम्बिनेशन के साथ कर सकते हो। तो आप ट्राई करो, एक घंटा यहाँ पे थ्योरी प्लस फार्मूले तो होते ही नहीं है, थ्योरी आप लर्न करो और दूसरे घंटे में आप क्या करो, फटाफट क्वेश्चन सॉल्व कर डालो। उसके बाद फिर से एक घंटा यहाँ पे आपको, एक घंटा नहीं थर्टी मिनट्स आपको लगेगा किसके लिए, एनालाइज करने के लिए। इस थर्टी मिनट्स में आप क्या करो, एनालाइज करो कौन से क्वेश्चंस आपसे नहीं हो रहे, क्योंकि अभी अभी आप ये थ्योरी लर्न किए हो, अभी अभी आप आपने कॉन्सेप्ट लर्न किया है, फिर भी आपसे ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहे, क्यों नहीं हो रहे वो आप चेक करो यहाँ से। प्लस टू एंड हाफ आवर के बाद यहाँ पे वन पॉइंट फाइव आवर जो बच रहा है वो फिर से आप किसको दे दो, फिजिकल प्लस ऑर्गेनिक को क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए यहाँ पे दो। तो ऑलरेडी और इनऑर्गेनिक में बहुत कम सिलेबस है आपके पास, इस कॉम्बिनेशन के साथ आप बेटर वे में अपना टाइम यूटिलाइज कर सकते हो। नेक्स्ट आते हैं biology पे। तो बेटा biology में या तो आपके पास एनसीईआरटी बुक होना चाहिए या टीचर्स नोट्स होना चाहिए। एक आवर आपको यहाँ पे क्या करना है, थ्योरी करना है, फिर से एक आवर आपको क्या करना है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, फिर एक घंटा थ्योरी करना है, फिर एक घंटा क्या करना है, क्वेश्चंस। इसमें बहुत ज्यादा एनालाइज करने की आपको जरूरत नहीं होती है क्योंकि डायरेक्ट डायरेक्ट थ्योरेटिकल क्वेश्चंस मिलते जाते हैं। और इन सब का फ्री मटेरियल मैं पहले से बता रखा हूं कि मैंने अपने टेलीग्राम चैनल KSQUARE ऑफिशियल पे completely free of cost material available कराया, पिन कमेंट चेक कीजिए। तो बेटे देखो, फिर से मैं आपको याद दिलाऊंगा कि हजारों बच्चे मैंने गवर्नमेंट कॉलेज में सेंड किए, वो हजारों बच्चे दिन रात मेहनत करके लास्ट टाइम में गवर्नमेंट कॉलेज पहुंचे हैं, तो आप भी पहुंच सकते हो। ये 40 दिन कम नहीं होता है अगर आप सही से यूटिलाइज करना चाहो तो, लेकिन चॉइस आपका है। अगर आप ये कर लोगे आपका सिलेक्शन हो जाएगा, मेरा कुछ नहीं जाता है। अगर आप नहीं यूटिलाइज करते हो तो भाई आप ड्रॉप लोगे, आपको परेशान होना पड़ेगा, फिर आपको एग्जाम के बाद ये बातें समझ में आएगी काश मैं सर का बात सुन लिया होता तो आज मुझे ये ड्रॉप ले, नहीं लेना पड़ता। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Wish you all the best.